हेलो फ्रेंट्स आज मैं बनाने जा रही हूँ सिंघाडे के आटे और उबले आलू से कचोडियां जो की खाने में बहुत टेस्टी होते हैं तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करती हूँ मैंने लिया है एक कटोरी सिंघाडे का आटा और सास से आठ उबले हुए आलू कटी हुई हरी मेर्च है ग्रेट किया हुआ अद्रक है और हरी धनिया पत्ती है कटी हुई सबसे पहले आलू को बहुत अच्छे से मैश कर लोंगी आलू को मैंने उबाल लिया था उबाल के अच्छे से ठंडा कर लिया था अभी देखिए अलू बहुत अच्छे से मैश हो चुके हैं अब इसमें डाल लूँगी आटे को और डाल लूँगी हरी मेश अधरक और धुनिया पत्ती को और डालोंगी इसमें मैं थ्वासा सेंधा नमक और पीसी हुई काली मिर्च वरत में अगर इन दोनों चीजों को किसी भी रेसिपी में डाला जा तो टेस्ट नहीं मिलता है काली मिर्च तो बहुत अच्छा लगता है ocado की सिथार क 17 एक तो जब्हँसमें इसमें ए करेंगा जोघमा की कटायना कि वस्कॉट तरेक्षों की जो श्चामी ना था कि वे इतुम होता है कि यह बहुत और शोगा तो इसलिए मैं जबता जेलिए जब्धी बीसिंगादे का हम qui मैं उसे घर में ही बना करके यूज करती हूं अब इन्हीं उबले आलू में आटे को बहुत अच्छे से विक्स कर लेना है पानी मैंने बहुत ज़रा सा डाला है ताकि इसे अच्छे से बाइंड कर सकूं आटा के प्रोसेस पूरा होने को मैंने हल्का सा आयल लगा दिया था य कभी भी आटे को गूत के ज्यादा देर के लिए चोड़ना नहीं है नहीं तो यह बहुत गिले हो जाते हैं अब इन आटों की मैं तयार कर लोगी अगर हाथ पे चिपकते हैं तो हलका सा हाथों पे और लगा लिगा लिजए जिससे कि यह हाथों पे चिपके ना इन जिसे मैंने पहले से साफ किया हुआ था अब इस पर थ्रवा सा ऐल अप्लाई कर रही हूं और यह चार पीड़े रख करके मैं इस पर ही इसको प्रेस करके बना दूंगी इस तरीके से जो यह कचोड़िया है बहुत बन जाती है और जब हम चकले पे बनाते हैं तो क्या होता बिना किसी जंदेट की बहुत अच्छे से बन दी है इसलिए मुझे इस तरीके से बनाना बहुत ही पसंद है चलिए अब इसे फ्राइब कर लेते हैं अब लेम को मैंने मेडियम ही रहने दिया है मैं इस पर को इसे फ्राइब कर रही हूं जब हलकी से नीचे से सिंग जाए तभी तभी इसे टर्न करना है अधर वाइस ये फट जाएंगी या तूट जाएंगी अब तक आपने में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल के नीचे लिखे हुए रेड बटन जो सब्सक्राइब लिखा है उस पर आप ज़रूर से क्लिक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आपका एक-एक सब्सक्राइब में लिए बहुत ही वैल्यू करता है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा इसलिए देखे कचोडिया मेरी तयार हो रही है इन कचोडियों का फरेधनिय की चटनी के साथ या व्रत में खाया जाने वाले आलू टमाटर की सब्सक्राइब कर सकते हैं तो यह देखे कचोडिया रेडी हो चुकी हैं इसी तरीके से मैं अपने सारी कचोडियों को फ्राइब कर लूँगी तो फ्रेंड्स अगर मेरा अभी तूमाटर के सहां शाओ जाणै यालू नच्ट्ट Looks याल है, ला वीज़ ओड़ हो यालुग्वादर सुओा के सारी हो चैज़ने।